Hello दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। मैं हूं कोमल शर्मा और आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं अबाउट the Ramachandran plot. लेकिन टॉपिक शुरू करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि अगर आप csir net life science की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो खास आपके लिए ही बनाई जा रही है। तो हमने इस चैनल पर एक सीरीज शुरू किया है जिसमें कि हम सिलेबस के अकॉर्डिंग जो तेरह यूनिट है उन सभी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को डील करने वाले हैं। और अभी हमने शुरू किया हुआ है unit first that is biochemistry. और biochemistry के सिलेबस को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, फाउंडेशन कॉन्सेप्ट और सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। और ये जो Ramachandran Plot है ये टॉपिक आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस टॉपिक से हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए अपनी वीडियो शुरू करते हैं with the topic Ramachandran plot. बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है और काफ़ी इजी भी है। अगर आप इसको ध्यान से देखते हैं तो ये आपको भी काफ़ी इजी लगने वाला है। तो चलिए बात करते हैं अबाउट the Ramachandran plot. अब Ramachandran Plot जो है ये बताता है प्रोटीन के स्ट्रक्चर के बारे में, यानी कि ये एक ऐसा प्लॉट है जिसमें हम residue और जो प्रोटीन होते हैं उनको प्लॉट करते हैं इस प्लॉट के अंदर। लेकिन Ramachandran Plot को ध्यान से समझने के लिए हमें कुछ टर्म्स को पहले डील करना होगा, जैसे कि residue क्या होता है और अमाइनो एसिड्स क्या होते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि बैकबोन और साइड चेन में क्या डिफरेंस होता है। फिर हम बात करेंगे कि डाईहेड्रल और टोर्जन एंगल्स क्या होते हैं, जिसमें कि फाई और साई एंगल आता है। इसके बाद हम डेफिनेशन देखेंगे Ramachandran Plot की। देखो इतने टॉपिक करने के बाद फिर हम डेफिनेशन करेंगे Ramachandran Plot की। इसके बाद हम पढ़ेंगे हाउ Ramachandran Plot प्लॉट्स, उसमें अलाउड और डिसअलाउड रीजन क्या होते हैं। तो ये सब टॉपिक हम आज की वीडियो में करने वाले हैं। चलिए तो बात करते हैं सबसे पहला टॉपिक जो है that is residue और अमाइनो एसिड। तो देखिए यहाँ पर हम बात करने वाले हैं अमाइनो एसिड और residue के बारे में। तो प्रोटीन एक पॉलीमर यूनिट है, यानी कि प्रोटीन जो होता है बहुत सारे मोनोमर यूनिट से मिलकर बना हुआ होता है और प्रोटीन का जो मोनोमर यूनिट है वो होता है अमाइनो एसिड। इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ ऐसा होता है, बीच में एक कार्बन होता है, ऊपर होता है हाइड्रोजन, इधर पे होता है एन एच टू और दूसरी साइड में होता है सी ओ ओ एच और फोर्थ साइड होता है आर ग्रुप। तो ये जो आर ग्रुप है ये हर अमाइनो एसिड के लिए डिफरेंट होता है। जितने भी अमाइनो एसिड हैं जो प्रोटीन को फॉर्म करते हैं उन सभी के लिए आर ग्रुप डिफरेंट होता है और बाकी जो तीनों चीजें that is C O O H, H and N H two, ये सभी के लिए सेम होता है। तो ये है अमाइनो एसिड। अब ये बहुत सारे अमाइनो एसिड बनकर, मिलकर क्या बनाते हैं, प्रोटीन बनाते हैं। जैसे कि अगर बात करें ये एक अमाइनो एसिड है, ये एक अमाइनो एसिड है, ये भी एक अमाइनो एसिड है, ये भी एक अमाइनो एसिड है। तो ये जब मिल जाते हैं तो प्रोटीन की फॉर्मेशन करते हैं। तो ये है अमाइनो एसिड, और इनके बीच में ये जो बॉन्ड है इसको बोलते हैं पेप्टाइड बॉन्ड, इसको बोलते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। अब देखो ये अमाइनो एसिड है, हमने बात की है क्योंकि प्रोटीन अमाइनो एसिड से मिलकर बना हुआ होता है, लेकिन यहाँ कंडीशन ये है कि ये अमाइनो एसिड अकेला नहीं है, दूसरे अमाइनो एसिड के साथ में with the help of peptide bond जुड़ा हुआ होता है। तो अब आप इस अमाइनो एसिड को अमाइनो एसिड ना बोलकर residue बोलते हैं, ठीक है। अगर सिंपल अकेला है तो आप अमाइनो एसिड कहेंगे इस तरीके से, लेकिन अगर वो अमाइनो एसिड चेन के फॉर्म में जुड़ जाए तो अब आप उसको residue कहेंगे, अब आप उसको residue कहते हैं। तो अभी आपको समझ आया कि दोनों में क्या डिफरेंस होता है, अमाइनो एसिड और residue में क्या डिफरेंस होता है। अगर ये समझ आया है तो हम आगे मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, दैट इज बैकबोन और साइड चेन में क्या डिफरेंस होता है। तो इसको समझने के लिए हमें प्रोटीन की एक चेन को पहले फॉर्म करना होगा। चलिए तो मेरे साथ में आप भी फॉर्म कीजिएगा। एन सी अल्फा और C, N C alpha and C, N C alpha and C, ठीक है। इसके बाद ये जो सी अल्फा होता है यहाँ अटैच होता है आर, ओ सॉरी एच और एक आर ग्रुप, इस एन से अटैच होता है एच, यहाँ पर भी एच होगा, ठीक है। इसके बाद इस सी अल्फा से आर और एच, इसके बाद इस एन से एच, और यहाँ पर होता है डबल ओ और यहाँ पर भी होता है डबल ओ। यहाँ बात करें तो आर और एच और सी ओ ओ नेगेटिव। तो ये मैंने एक प्रोटीन की चेन बनाई है और इसमें मैंने जोड़े हैं तीन अमाइनो एसिड। इस चेन के अंदर तीन अमाइनो एसिड हैं। अब अगर आपको ये डाउट रहता है कि इतनी बड़ी चेन में हम कैसे बताएं कि कितने अमाइनो एसिड हैं, तो इसके लिए मैं सिंपल सी आपको एक ट्रिक बताती हूँ जिससे आप तुरंत बता देंगे कि इस चेन के अंदर कितने अमाइनो एसिड हैं। तो इसका ट्रिक ये है, that is N C N C, यानी कि हमारा एक amino acid N C C से बना होता है, जिसमें जो बीच वाला सी है उसको हम सी अल्फा बोलते हैं, ठीक है। तो जितने एन सी सी इतने ही अमाइनो एसिड। चलिए तो इस ट्रिक को यूज करते हुए मुझे बताइए यहाँ पर कितने अमाइनो एसिड हैं? तीन हैं। कैसे? एन सी सी यानी कि ये हुआ हमारा एक अमाइनो एसिड, इसके बाद एन सी सी ये हुआ हमारा दूसरा अमाइनो एसिड, एन सी सी ये हुआ हमारा तीसरा अमाइनो एसिड। तो इस तरीके से इस ट्रिक की हेल्प से चाहे कितनी भी बड़ी चेन आपके सामने रख दें, आप इजीली बता सकते हैं कि उसमें कितने अमाइनो एसिड है और कहाँ से एक अमाइनो एसिड शुरू होगा और कहाँ पर खत्म होगा, ठीक है। तो ये मैंने आपके लिए बिल्कुल सिंपल कर दिया है कैसे आप फाइंड आउट कर सकते हैं अबाउट अमाइनो एसिड्स, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं बैकबोन और साइड चेन की। तो देखो यहाँ पर ये जो बीच वाली चेन है, यानी कि ये एनसीसी जो है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है that is NCC, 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 ये जो बीच वाली चेन है इसको आप कहते हैं बैकबोन। ये प्रोटीन की बैकबोन होती है। इसके बाद साइड में जो चेन है, इसके बाद साइड में जो चेन है ये वाली, और नीचे साइड में भी जो चेन है ये वाली, ये कितनी भी बड़ी हो सकती है। कैसे हो सकती है? क्योंकि ये जो आर ग्रुप है ये कितना भी ब्रांच हो सकता है, कितना भी छोटा हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल ये आर ग्रुप बहुत बड़ा है और यहाँ तक फैल जाए इस तरीके से, तो ये चेन अब ऐसी हो जाएगी। यहाँ पर बात करें तो हमने यहाँ आर लिया है, ये भी कितना भी बड़ा हो सकता है, ये भी कितना भी बड़ा हो सकता है। तो ये जो साइड चेन है ये डिपेंड करती है कि जो अमाइनो एसिड हमने लिया है उसका आर ग्रुप कितना बल्कि है, कितना बड़ा है। तो ये जो साइड वाली चेन है, तो नाम से ही इंडिकेशन है, ये हो जाती हैं दोनों साइड चेन, ये दोनों होती हैं साइड चेन, और जो मिडल में होती है उसको बोलते हैं बैकबोन। तो आई होप आपको ये दोनों टर्म दैट इज बैकबोन और साइड चेन समझ आया होगा कि बीच में जो होता है वो बैकबोन होगा और साइड में जो होगा उसको साइड चेन कहेंगे। ठीक है, तो इतना करने के बाद हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर, that is phi and psi angle. ये क्या होते हैं और इनको हम कैसे याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी मैंने एक प्रोटीन की स्ट्रक्चर को ड्रॉ किया है। अब क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस चेन के अंदर कितने अमाइनो एसिड हैं? हाँ, हम बिल्कुल बता सकते हैं, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है कि NCC is one amino acid. तो देखिए एनसीसी एक अमाइनो एसिड हो गया, एनसीसी दूसरा अमाइनो एसिड हो गया और एनसीसी तीसरा अमाइनो एसिड हो गया। आई होप आपको इस चीज में अब कोई कंफ्यूजन नहीं है। ठीक है, एनसीसी से मतलब है एक अमाइनो एसिड। ठीक है, अब नेक्स्ट टास्क आता है, अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें पेप्टाइड बॉन्ड कहाँ है, आपको पता है ना पेप्टाइड बॉन्ड क्या करता है, दो अमाइनो एसिड को जोड़ता है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें पेप्टाइड बॉन्ड कहाँ है तो ये भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि देखो ये भी बॉन्ड है, ये भी बॉन्ड है, ये भी बॉन्ड है, ये भी बॉन्ड है, कितने सारे बॉन्ड हैं। अब इसमें हमें ये कैसे पता लगे कि हमारा पेप्टाइड बॉन्ड कौन सा है, तो इसके लिए भी मेरे पास एक ट्रिक है जिसकी हेल्प से आप इजीली बता सकते हैं कि कौन सा पेप्टाइड बॉन्ड कहां पर है। तो पेप्टाइड बॉन्ड के लिए जो ट्रिक मेरे पास है वो है सी ओ एन एच।
जहां पर भी सी ओ एन एच है और इनके बीच में जो बॉन्ड है वो होता है वन पेप्टाइड बॉन्ड। चलिए इस ट्रिक को यूज करते हुए अप्लाई करते हैं यहाँ पर। देखो सी ओ एन एच यहाँ कहाँ कहीं पर भी नहीं है, यहाँ पर आया है, देखो सी ओ एन एच, तो इनके बीच में ये जो बॉन्ड है दिस इज पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है। ये जो बॉन्ड है ये है पेप्टाइड बॉन्ड, ये वाला, ठीक है। इसके बाद आगे बात करें तो देखो ये यहाँ पर सी ओ एन एच नहीं है, अब यहाँ पर आया है सी ओ एन एच, ठीक है, तो ये है पेप्टाइड बॉन्ड, आगे कहीं भी नहीं है। तो मतलब इस पूरी चेन के अंदर दो ही पेप्टाइड बॉन्ड है, ये वाला है और ये है। तो आगे आपको कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा ये बताने में कि अमाइनो एसिड कितने हैं, कहाँ से शुरू हुआ है, कहाँ पर खत्म हुआ है, पेप्टाइड बॉन्ड कहाँ पर है और कैसे बना हुआ है। तो ये पेप्टाइड बॉन्ड है, ये पेप्टाइड बॉन्ड है, बाकी ये अलग-अलग बॉन्ड होते हैं। कौन से होते हैं ये हम आगे बात करते हैं। देखो ये एक चेन है, अभी हमने देखी है। अब बात करते हैं कि इसमें फाई और साई एंगल कहाँ पर है, फाई और साई एंगल कहाँ पर है। तो ये है हमारा पेप्टाइड बॉन्ड, अभी जो हम देख कर आए हैं ये पेप्टाइड बॉन्ड है, ठीक है। यहां बात करें तो दूसरा पेप्टाइड बॉन्ड हमारा यहां पर है, ठीक है, ये है। अब ये जो नाइट्रोजन है इसके पास होते हैं लोन पेयर्स, और ये लोन पेयर्स यहां पर जंप कर जाते हैं, इस वजह से यहाँ पार्शियल डबल बॉन्ड आ जाता है, यानी कि कभी डबल बॉन्ड होगा कभी नहीं होगा। कब नहीं होगा? जब ये लोन पेयर यहाँ आ जाएंगे तो ये सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, जब ये लोन पेयर यहाँ जंप कर जाएंगे तो ये डबल हो जाएगा। तो ऐसे बॉन्ड को हम पार्शियल डबल बॉन्ड बोलते हैं। पार्शियल का मतलब होता है आधा, यानी कि पूरा नहीं है, कभी होता है कभी नहीं होता है, कभी होता है कभी नहीं होता है, तो ये पार्शियल डबल बॉन्ड है, ठीक है। और ये जो रोटेशन है, अगर ये बॉन्ड रोटेट करता है तो इसको हम बोलते हैं ओमेगा, ठीक है। इस रोटेशन को या फिर यहाँ पर जो एंगल बनता है उसको हम ओमेगा बोलते हैं, और इस ओमेगा के बारे में हमने डिटेल में पढ़ा हुआ है पेप्टाइड बॉन्ड के अंदर। यहाँ पर बेसिकली हम बात करने वाले हैं फाई और साई के बीच में। तो एक रोटेशन यहाँ पर पॉसिबल होता है, रोटेशन मतलब ये चेन ऐसे ही ऐसे रोटेट कर जाए, या फिर ये अगर ऐसे ही रहे तो ये रोटेट कर जाए, या फिर ये दोनों ही रोटेट कर जाए, ठीक है, इसको बोलते हैं रोटेशन। एक रोटेशन यहाँ पर पॉसिबल होता है और एक यहाँ पर होता है। तो अगर यहाँ से रोटेशन होता है तो आप उसे कहेंगे, क्या कहेंगे? आप उसे कहेंगे फाई एंगल। फाई को हम कुछ ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, फाई एंगल कहेंगे। और अगर यहाँ से रोटेशन होता है तो आप इसको कहेंगे साई एंगल। आप इसको क्या कहेंगे? साई एंगल कहेंगे। फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ, अगर हम बात करें इस वाले एंगल की तो ये हो जाता है फाई एंगल, और अगर इसकी बात करें तो ये हो जाता है साई एंगल।
ये फाई, ये साई। अब यहाँ पर भी कंफ्यूजन होता है कि कैसे हम फाई याद रखें, कैसे हम साई याद रखें। इसके लिए भी एक ट्रिक है, चलिए आगे बात करते हैं ट्रिक के बारे में। तो देखो फाई और साई के बारे में आपको पता लगा, ये मतलब कि एन और सी अल्फा के बीच में जो एंगल बनता है रोटेशन के बाद, उसे आप रिप्रेजेंट करेंगे फाई से। और सी अल्फा और सी के बीच में अगर रोटेशन होता है, वो कितना एंगल आया है उसको आप रिप्रेजेंट करेंगे साई से, ठीक है, फाई एंड साई। और ये होता है ओमेगा, यानी कि ये होता है ओमेगा, ठीक है, ओके। तो अब देखो सी और एन के बीच में जो बॉन्ड बनेगा और वो जो रोटेशन करेगा उसे आप क्या कहेंगे? देखिए सी और एन के बीच में जो बॉन्ड होता है उसका जो रोटेशन होता है आपने उसको ओमेगा कहा है। तो यहाँ हम लिखेंगे कि ये है ओमेगा, ठीक है, क्या है? ओमेगा है। अच्छा, रोटेशन कितना कर सकता है? इस ओमेगा के केस में केवल दो ही रोटेशन पॉसिबल होते हैं। क्यों होते हैं दो ही? क्योंकि पार्शियल डबल बॉन्ड का कैरेक्टर आता है, तो ये अपने आप को अच्छे से रोटेट नहीं कर पाता। या तो ये रहेगा जीरो पर या फिर ये रहेगा 180 पर, मतलब इसमें दो ही रोटेशन पॉसिबल है, या तो ओमेगा की वैल्यू जीरो होगी या तो 180 होगी, ठीक है। इसके बाद अगर सी अल्फा और सी के बीच में बनता है, ठीक है, मतलब कि सी अल्फा और सी के बीच में बनता है तो आप उसको कहते हैं साई। आप क्या कहते हैं उसको? साई। तो चलिए यहाँ लिख देते हैं साई। इसमें कितना रोटेशन पॉसिबल है? इसमें देखिए रोटेशन होता है प्लस वन एटी से माइनस वन एटी तक। देखो कितना वेरिएशन है, प्लस वन एटी से लेकर माइनस वन एटी तक ये रोटेट कर सकता है। कितनी भी वैल्यू हो सकती है, कितने भी इन द सेंस मतलब प्लस वन फिफ्टी भी हो सकती है, प्लस वन ट्वेंटी भी हो सकती है, प्लस सिक्सटी भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है, माइनस सिक्सटी भी हो सकती है, माइनस वन ट्वेंटी भी हो सकती है, माइनस वन सिक्सटी भी हो सकती है, माइनस वन एटी भी हो सकती है। इसके बीच में भी कितना भी नंबर हो सकता है। तो इसका रोटेशन होता है ये, किसका? साई का। इसके बाद जो सी अल्फा और एन के बीच में रोटेशन होता है उसको हम बोलते हैं फाई, उसको हम बोलते हैं फाई। और इसका कितना रोटेशन पॉसिबल है? Plus one eighty to minus one eighty. ठीक है, बात समझ आई? ओमेगा, Omega psi and phi. अब बात है याद करने की, कैसे याद करें। तो देखो अगर मैं इसका आपको बता दूं तो इसका तो आपको खुद ही याद हो जाएगा। इसके लिए हम क्या करते हैं, देखो एक सी है, हमें पता है सी अल्फा और सी के बीच में बनता है, है ना। तो सी अल्फा, एक ये सी अल्फा बीच में ऐसे कर दें तो ये हमारा बन गया है साई, ठीक है। किस तरीके से, एक ये सी अल्फा है, ये दूसरे वाला सी है और बीच में मैंने ऐसे कर दिया तो ये बन गया साई, यानी कि सी और सी के बीच में साई, है ना, याद रहेगा। सी और सी के बीच में साई, और कैसे आप रिप्रेजेंट करेंगे इसको, इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। अब अगर आपको ये याद हो जाता है तो ये तो आपको वैसे ही याद हो जाएगा, है ना। दो में से कोई एक याद कर लिया तो दूसरा खुद से याद हो जाएगा, है ना। तो ये हम देख चुके हैं अबाउट द एंगल्स। अब अगर बात करें, देखो यहाँ पर एक पेप्टाइड बॉन्ड है, यहाँ पर एक पेप्टाइड बॉन्ड है, इनके बीच में जो एंगल बनते हैं इनको हम बोलते हैं डाईहेड्रल एंगल। उनको हम बोलते हैं, अगर दो प्लेन के बीच में जो एंगल बनते हैं उनको डाईहेड्रल एंगल बोलते हैं, और टोर्जन एंगल भी इन्हीं को हम बोलते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि ये जो फाई और साई एंगल है इनको हम डाईहेड्रल, डाईहेड्रल या फिर इनको हम टोर्जन एंगल भी बोलते हैं, इनको हम टोर्जन एंगल भी बोलते हैं। तो आगे कभी भी डाईहेड्रल या टोर्जन एंगल के बारे में बात आए तो आप बता सकते हैं कि फाई साई, फाई कहाँ बनेगा आप ये भी बता सकते हैं, साई कहाँ बनेगा आप ये भी बता सकते हैं, क्योंकि इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। चलिए वेरी गुड, इतना हमने कर लिया है। तो आगे हम बात करते हैं कि रोटेशन होता कैसे है। ये तो हमने देख लिया कि फाई रोटेशन है, साई है, लेकिन होता कैसे है। देखो एक ये है हमारा पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है, एक ये है हमारा पेप्टाइड बॉन्ड। अब यहां पर अब मुझे बताइएगा सी अल्फा और सी के बीच में कौन सा एंगल बनता है? यहां पर बनता है साई। और सी अल्फा और एन के बीच में कैसा बनता है हमें पता है, ये भी, ये बनता है फाई, ये बनता है फाई। अब रोटेट करने के बाद कैसी स्ट्रक्चर हमें मिलेगी, चलिए देखते हैं। आफ्टर रोटेशन, आफ्टर रोटेशन हमें क्या मिलने वाला है। हम्म, तो मेरे साथ में ड्रॉ करेंगे आप, ये बिल्कुल सेम रहेगा, एन एच टू ही रहेगा, ये एन एच टू ही रहेगा। इसके बाद, अ, ये सी अल्फा ही रहेगा, ऊपर एच ही रहेगा, आर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर कोई रोटेशन नहीं हुआ है। इसके बाद सी, इसने रोटेट किया है तो ये सी डबल बॉन्ड अब नीचे आ जाएगा, क्योंकि पहले ऊपर था, रोटेशन के बाद ये ऐसे नीचे आ जाएगा और नाइट्रोजन के ऊपर नीचे था एच, ये ऊपर आ जाएगा, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर था सी अल्फा, इसमें भी आर ऊपर हो जाएगा और एच नीचे आ जाएगा। यहाँ इसके बाद बात करें तो सी डबल बॉन्ड ओ ऊपर आएगा, एन में एच ऊपर था तो यहाँ नीचे आ जाएगा। इसके बाद ये बातें बिल्कुल सेम रहेंगी क्योंकि यहाँ पर तो कोई रोटेशन नहीं हुआ है। तो आफ्टर रोटेशन हमें क्या देखने को मिला है? आफ्टर रोटेशन हमने देखा कि ये अब ऐसा हो गया है, ये अब ऐसे हो गया है। तो आफ्टर रोटेशन ये जो चीज़ें हैं फ्लिप होकर ऐसे हो जाएंगी, ये भी ऐसे हो जाएगा। तो देखो ये होता है रोटेशन, यानी कि इस तरीके से चीज़ें रोटेट करती हैं। इस तरीके से ये बिल्कुल सेम रहेगा, ये रोटेट यानी कि ये सेम रहेगा, ये रोटेट कर जाएगा, ये रोटेट कर जाएगा। जैसे ये रोटेशन होगा, यहाँ पर रोटेशन होगा तो ये फ्लिप कर जाएंगे, मतलब रोटेट कर जाएंगे। तो ये होता है रोटेशन के बारे में। अब अगर आगे बात करें, इतना समझ आया तो अब हम देखते हैं कि सिस और ट्रांस कंडीशन क्या होती है। सिस और ट्रांस कंडीशन क्या होती है? तो सिस होती है जब ओमेगा का वैल्यू जीरो हो और ट्रांस होता है जब 180 हो। डिफरेंस क्या है? डिफरेंस देखो ये है कि यहाँ आर और आर एक ही साइड में है, दो अमाइनो एसिड हैं, एक ये वाला है और एक ये वाला है। इसमें जो आर है दोनों एक ही साइड में है। यहाँ पर अगर बात करें, एक ये अमाइनो एसिड है हमारा और एक ये है, इसमें जो आर की पोजीशन है वो बिल्कुल एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है, अपोजिट में है। तो अगर दोनों का आर सेम पोजीशन पर होगा तो उसको आप बोलेंगे सिस कंडीशन। और किसी चेन में जो साथ में जुड़े हुए अमाइनो एसिड हैं उनका आर अगर अपोजिट पोजीशन पर है तो उसको आप कहते हैं ट्रांस। याद रहेगा कितना आसान है। और ट्रांस कब होता है? 180 पर होता है। और सिस कब होता है? जीरो पर होता है। तो अगर सेम में होंगे तो सिस रहेगा, अगर अपोजिट में होंगे तो ट्रांस रहेगा। अब अगर यहाँ बात की जाए स्टेबिलिटी की कि कौन सा ज़्यादा स्टेबल है, तो क्या आप बता सकते हैं कौन सा ज़्यादा स्टेबल है? चलिए मैं बता देती हूँ। इसमें जो ट्रांस होता है वो मोर स्टेबल है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो आर दोनों सेम ही साइड में है, ये भी बल्कि ग्रुप है यानी कि बड़ा है, ये भी बड़ा है, तो यहाँ तक तो ये आएगा, यहाँ तक ये आएगा, तो इनके बीच में स्पेस के लिए लड़ाई होती है, स्टेरिक हिंड्रेंस कर देते हैं। ये आर कहता है कि मैं फैल कर बैठूंगा, ये कहता है कि मैं बैठूंगा, इस वजह से ये पूरी प्रोटीन, प्रोटीन जो स्ट्रक्चर है स्टेबल नहीं रह पाती है, है ना। कहीं पर अगर लड़ाई बचती है तो क्या वो स्टेबल रह सकता है? नहीं रह सकता है। लेकिन अगर यहाँ पर बात की जाए तो इसका जो आर ग्रुप है वो कितना ही छोटा हो, कितना ही बड़ा हो, आराम से फैल सकता है, रह सकता है।
क्योंकि यहाँ पर एक ही आर है। इसकी बात करें तो ये भी अपने आप को खूब फैला सकता है, तो इनमें कोई भी लड़ाई नहीं होता, कोई भी रिपल्जन नहीं होता, एक दूसरे से कोई फाइट नहीं होती, तो ये स्टेबल रहता है, ठीक है। तो ट्रांस वाला या फिर 180 डिग्री पर जो है वो स्टेबल है, और जो सिस पर है यानी कि जीरो पर है वो अनस्टेबल होता है, ठीक है। इतना करने के बाद हम बात करेंगे कि Ramachandran Plot क्या होता है। हम बात करेंगे कि Ramachandran Plot क्या होता है। अब बात करेंगे डेफिनेशन की। तो देखो ये जो Ramachandran Plot है, ये जो Ramachandran Plot है ये कितना अच्छा है। क्यों है अच्छा? क्योंकि इसका जो नेमिंग है वो सिमिलर है हमारे, हम सभी से, रामाचंद्रन। क्योंकि देखो हम क्या बात करते हैं, जब भी साइंटिस्ट का नाम देखते हैं तो फॉरेन के जो साइंटिस्ट हैं उनके तिरछे मिर्छे नाम काफ़ी ज़्यादा आते हैं। ऐसा बहुत कम है कि कोई ऐसा नाम साइंटिस्ट का आए जो याद करने में बहुत इजी लगे और अपने जैसा ही लगे, है ना। तो Ramachandran Plot, ये जो नेमिंग है ये बिल्कुल हम हमारे साथ में ही जुड़ा हुआ है, इसलिए मुझे तो बहुत अच्छा लगता है ये नाम भी, और ये सुनकर भी काफ़ी अच्छा लगता है कि ये जो Ramachandran Plot है ये एक इंडियन साइंटिस्ट ने दिया था, ठीक है। तो Ramachandran Plot 1963 में जी एन रामाचंद्रन जी ने दिया था, ठीक है। बताया क्या था उन्होंने? बताया था कि the Ramachandran plot is a plot of the torsion angles, यानी कि phi and psi of residue contain in a peptide. अब देखो उसकी डेफिनेशन कितनी आसान हो गई है। कैसे? क्योंकि एक पेप्टाइड के अंदर जितने भी residue होते हैं, एक पेप्टाइड यानी कि प्रोटीन के अंदर जितने भी residue होते हैं, उन residue के जो फाई और साई एंगल हैं उनको प्लॉट करना Ramachandran Plot कहलाता है, ठीक है। किसी भी पेप्टाइड में जो भी residue हैं उनका साई और फाई एंगल कितना आया है, जितना भी आया है उसके अकॉर्डिंग उसे प्लॉट करना एक ग्राफ में, उसको ही हम Ramachandran Plot बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद लिखा है ओनली डिस्क्राइब अबाउट फाई और साई एंगल। हमेशा याद रखना है कि Ramachandran Plot के अंदर हम किसी भी प्रोटीन के स्ट्रक्चर या फिर residue का फाई और साई एंगल ही बताते हैं। ओमेगा या फिर कोई और अगर एंगल है उनके बारे में कोई बात नहीं होती है, केवल और केवल फाई और साई एंगल के बारे में ही बात की जाती है। इसके बाद कहा है describe the possible rotation of torsion angle, यानी किसी residue का जो टोर्जन एंगल है, फाई और साई है, उसका कितना पॉसिबल रोटेशन हो सकता है, ये सब डिस्क्राइब किया जाता है इन Ramachandran Plot, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि कैसे प्लॉट करते हैं। तो ये हो, ये है Ramachandran Plot. ये तो काफी इनकम्प्लीट है, इसको हम मिलकर कंप्लीट करते हैं। कैसे करेंगे? देखो ये इसमें होते हैं चार क्वाड्रेंट। जो Ramachandran Plot है उसमें चार पार्ट होते हैं, first, second, third and fourth. इसमें जो ये वाला पार्ट है, मतलब हॉरिजॉन्टल जो लाइन है, इसमें आप लिखते हैं साई, अ, फाई की वैल्यू, इसमें आप लिखते हैं फाई की वैल्यू, और वर्टिकल जो लाइन है इसमें लिखते हैं आप साई की वैल्यू। अब यहाँ पर भी कंफ्यूजन होता है कि हम भूल जाते हैं कि साई कहाँ पर लिखना है और फाई कहाँ पर लिखना है, तो इसके लिए भी एक ट्रिक मेरे पास है। देखो, जब कभी भी हम ग्राफ बनाते थे तो इसको हम एक्स लेते थे और इसको हम वाई लेते थे, यस और नो? हाँ बिल्कुल, हम ऐसा ही करते थे। तो अगर इस वाई को थोड़ा सा मॉडिफाई में कर दूं, यानी कि ये इस तरीके से वाई है और इसको अगर मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके ऐसा कर दूं तो आप याद रख सकते हैं ना, यानी कि y की जगह पर आप इसको रखेंगे, किसको? साई को, क्योंकि ये थोड़ा y जैसा दिखता है, है ना। तो यहाँ पर आप रखेंगे साई और यहाँ पर रखेंगे आप फाई, ठीक है। ये है पॉजिटिव 180, इसका जस्ट अपोजिट भी फाई ही होगा लेकिन माइनस वन एटी, यानी कि यहाँ से प्लस 180, 0, माइनस वन एटी, ठीक है। इधर आप रखेंगे प्लस 180, फिर आएंगे यहाँ पर 0 हो जाएगा, फिर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ आएगा माइनस वन एटी, यहाँ आएगा माइनस वन एटी। तो ये है साई पॉजिटिव, ये है साई नेगेटिव, सॉरी सॉरी ये है फाई पॉजिटिव, ये है फाई नेगेटिव, ये है साई पॉजिटिव, ये है साई नेगेटिव। अब हम बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज की, वो है कि इन क्वाड्रेंट में कौन सी वैल्यू पुट की जाएगी, ठीक है। तो बात करते हैं थर्ड से। इसमें हमने बात लेनी होती है इस वाले पॉइंट की और इस वाले पॉइंट की, ठीक है। अब देखो, इसके लिए जो फाई है वो पॉजिटिव है तो फाई पॉजिटिव होगा। इसके लिए बात करें तो साई भी पॉजिटिव ही है तो साई भी पॉजिटिव ही होगा, यानी कि यहाँ पर जो सिंबल है वो पॉजिटिव और पॉजिटिव का आएगा। यानी कि अगर किसी residue की दोनों वैल्यू पॉजिटिव होती हैं, फाई की भी और साई की भी, दोनों वैल्यू अगर पॉजिटिव हैं तो आप उसे रखेंगे इस क्वाड्रेंट में, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं सेकंड की, तो इसमें हम लेते हैं ये वाला पॉइंट और ये वाली लाइन को हम लेंगे। इसमें अगर बात करें तो साई जो है, सॉरी फाई जो है वो है नेगेटिव, तो फाई है, फाई है नेगेटिव, और इसमें अगर बात करें तो देखो साई है पॉजिटिव, साई है पॉजिटिव, यानी कि यहाँ पर कंडीशन होती है नेगेटिव और पॉजिटिव की, नेगेटिव और पॉजिटिव की, यानी कि अगर किसी residue की साई की वैल्यू पॉजिटिव है और फाई की वैल्यू नेगेटिव है तो आप इसे सेकेंड क्वाड्रेंट में रखेंगे, ठीक है। उसको आप कहां पर रखेंगे, सेकंड में रखेंगे। अब फर्स्ट में किसे रखना है, इसमें हम लेते हैं एक ये वाली लाइन और एक ये वाली लाइन। इसमें जो हमारा फाई है वो नेगेटिव है और साई जो है वो भी नेगेटिव है, यानी कि दोनों नेगेटिव हैं, दोनों नेगेटिव हैं। तो ऐसा residue या फिर ऐसी प्रोटीन की स्ट्रक्चर जिसमें फाई और साई दोनों की वैल्यू नेगेटिव होगी तो आप इसे फर्स्ट क्वाड्रेंट में रखेंगे, ठीक है। समझ आया? इसको आप कहां पर रखेंगे, फर्स्ट में रखेंगे। इसके बाद फोर्थ में क्या आएगा, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन। इसमें जो साई है, इसमें जो सॉरी फाई है वो पॉजिटिव है और साई क्या है, साई है नेगेटिव। तो यहां पर कंडीशन है पॉजिटिव और नेगेटिव की। तो ऐसा प्रोटीन का स्ट्रक्चर या फिर ऐसा residue जिसमें फाई की वैल्यू पॉजिटिव होगी और साई की वैल्यू नेगेटिव होगी तो आप उसे रखेंगे फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। अब थर्ड और फर्स्ट के लिए तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, यहाँ पर दोनों पॉजिटिव हैं, यहाँ पर दोनों नेगेटिव हैं, आप तुरंत रख देंगे। लेकिन जो थोड़ा सा कंफ्यूजन है वो आता है सेकंड में और फोर्थ में। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी एक प्लस है एक माइनस है, यहाँ पर भी एक प्लस है एक माइनस है। अब ऐसी कंडीशन में आपको याद रखना है कि माइनस कौन सा है। अगर साई माइनस है, अगर साई माइनस है तो आप रखेंगे फोर्थ में, और अगर साई प्लस है यानी कि पॉजिटिव है तो आप रखेंगे यहाँ पर। और आपको एक बात और याद रखनी है कि जो हॉरिजॉन्टल लाइन है उसको आप पहले रखेंगे। पहले मतलब देखो यहाँ पर ये हमारा जो फाई है वो प्लस था, हमने प्लस रखा है, फाई को हमने पहले रखा है। यहाँ पर भी फाई को हमने पहले रखा है, यहाँ पर भी फाई को पहले रखा है और यहाँ पर भी फाई को हमने पहले रखा है। और जो वाई एक्सिस पर होता है उसको हमने बाद में रखा है। देखो यहाँ पर फाई के बाद रखा है साई, यहाँ पर फाई के बाद है साई, यहाँ पर फाई के बाद है और यहाँ पर भी फाई के बाद है, ठीक है। बातें समझ आई? अगर आई है तो अब हम प्लॉट करेंगे अपनी कुछ स्ट्रक्चर्स को इन दिस Ramachandran Plot. कैसे रखते हैं, चलिए। अब ये कुछ प्रोटीन की स्ट्रक्चर होती हैं, अगर आपको इसमें कंफ्यूजन है तो इस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है जिसमें हमने प्रोटीन के स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल में पढ़ा है, तो आप वहां पर देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं ताकि हम समझ सके कि Ramachandran Plot के अंदर चीज़ों को कैसे प्लॉट करते हैं। इसमें जो राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स है उसका ये फाई की वैल्यू है, ये साई की वैल्यू है। इसका फाई माइनस सिक्सटी होता है, साई माइनस फिफ्टी होता है। लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स में साई की जो, फाई की जो वैल्यू है वो प्लस सिक्सटी होती है, साई की वैल्यू प्लस फिफ्टी होती है।
एंटी पैरेलल बीटा शीट में जो फाई की वैल्यू है वो माइनस वन फोर्टी होती है, साई की प्लस वन थर्टी फाइव होती है। इस तरीके से कुछ ये वैल्यूज होती हैं। अब इन वैल्यूज को हम पुट करने वाले हैं अपने इस प्लॉट के अंदर, ठीक है। चलिए बात करते हैं कि कैसे पुट करेंगे। तो y पर हम लेते हैं साई और x पर हम लेते हैं फाई, ठीक है। Y पर हम लेते हैं साई और x पर हम लेते हैं फाई। इस ग्राफ को आपको बहुत ध्यान से समझना होगा, ठीक है, इसको आपको बहुत ध्यान से समझना होगा। तो इसको हम करते हैं शुरू। कैसे करना है, सबसे पहले हम प्लॉट करते हैं राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स को, ठीक है। राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स बात करते हैं, दोनों नेगेटिव हैं, है ना, फाई भी और साई भी। और जब दोनों नेगेटिव होते हैं तो उसको हम रख, दोनों नेगेटिव को हम रखते हैं वन में। अगर दोनों वैल्यू नेगेटिव हैं तो उसको हम वन में रखते हैं, यानी कि जो राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स है वो यहाँ पर आएगा, ठीक है। ये तो ठीक है कि यहाँ पर आएगा, लेकिन आएगा कहाँ, मतलब यहाँ आएगा या फिर यहाँ आएगा या फिर यहाँ आएगा या फिर यहाँ आएगा, कहाँ आएगा, है ना। इसके लिए हमें देखना पड़ेगा इसकी वैल्यूज को। तो इसका जो फाई है वो माइनस सिक्सटी है। फाई क्या है, माइनस सिक्सटी है। तो देखो फाई होता है ये वाला, है ना, फाई होता है ये, और इसमें जो माइनस सिक्सटी है वो यहाँ पर है। मैं थोड़ा ऊपर लिख देती हूँ, माइनस सिक्सटी है, ये ज़ीरो है, तो माइनस सिक्सटी यहाँ पर है और हमने बात की है कि माइनस सिक्सटी ही होता है, तो मतलब यहाँ पर आएगा, ठीक है। इसकी जो साई की वैल्यू है वो माइनस फिफ्टी है, माइनस फिफ्टी है, तो माइनस फिफ्टी कुछ यहाँ पर आएगा, यहाँ, मतलब ये माइनस सिक्सटी है तो ऊपर माइनस फिफ्टी, तो इसकी वैल्यू कुछ यहाँ आ जाएगी, ठीक है। समझ आया? सबसे पहले हमें देखना है कि वो कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, इसके बाद हमें देखना है कि कहाँ पर आएगा। तो ये आता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्योंकि दोनों की वैल्यू नेगेटिव है, और जो फाई है वो माइनस सिक्सटी है तो यानी कि यहाँ, और साई क्या है माइनस फिफ्टी है तो यहाँ, दोनों को हम ऐड कर देंगे तो यहाँ पर आएगा। तो ये है मेरा राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, ठीक है, राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स। और ये है जो रियल ग्राफ होता है Ramachandran Plot का, इसमें हम थोड़ा सा क्रॉस चेक करते रहेंगे साथ में। तो देखो मैंने लिखा है राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, कहाँ पर है, यहाँ पर ही है जहां पर हमने ड्रॉ किया है, है ना, बिल्कुल वहां पर ही है, तो बिल्कुल भी गलत नहीं है, हमने बिल्कुल सही प्लॉट किया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स की, कि लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स को कहाँ प्लॉट करेंगे। दोनों पॉजिटिव हैं, मतलब फटाफट से देखिएगा कि ये आएगा थर्ड में, दोनों पॉजिटिव हैं तो ये आएगा थर्ड में, मतलब कि ये आएगा यहाँ पर, लेकिन इसमें कहाँ, इसके लिए हम बात करेंगे इसकी वैल्यूज की। तो इसके लिए जो फाई है, इसके लिए जो फाई है वो प्लस सिक्सटी होता है, प्लस सिक्सटी होता है, यानी कि इसका जो फाई है ये वाला जो है प्लस सिक्सटी है, यानी कि यहाँ, ठीक है। इसकी बात करते हैं साई की, तो साई है प्लस फिफ्टी, साई है प्लस फिफ्टी, यानी कि प्लस फिफ्टी कहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ, ठीक है, यहाँ, मतलब कि लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स यहाँ आएगा। कैसे, क्योंकि इसकी जो साई की वैल्यू है वो प्लस फिफ्टी है, तो यानी कि थोड़ा यहाँ, क्योंकि ये सिक्सटी है तो फिफ्टी यहाँ पर होगा, तो यहाँ आ जाएगा। और इसका जो फाई है उसका वैल्यू बताया है सिक्सटी, तो ये थोड़ा यहाँ पर। चलिए क्रॉस चेक कर लेते हैं। हाँ देखो यहाँ ये है हमारा लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स जो कि इस क्वाड्रेंट में है और यहाँ पर है, हमने भी बिल्कुल इसमें ही रखा है और यहाँ पर रखा है, तो ये है लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, ठीक है ना। आसान है, बहुत आसान है। ये हमने देख लिया है लेफ्ट राइट हैंडेड, ये है लेफ्ट हैंडेड। अब बात करते हैं अपने एंटी पैरेलल बीटा शीट की। एंटी पैरेलल बीटा शीट, इसमें माइनस है प्लस है, लेकिन माइनस कौन सा है, माइनस है हमारा फाई। तो जहां पर फाई माइनस है साई प्लस है, वो आता है सेकेंड क्वाड्रेंट में, इसमें नहीं आएगा क्योंकि इसमें क्या है, साई नेगेटिव है, लेकिन उसका साई पॉजिटिव है तो वो यहां पर आएगा, मतलब कि यहां पर आएगा, लेकिन यहां पर कहां आएगा, इसके लिए हम बात करेंगे वैल्यूज की। तो एंटी पैरेलल बीटा शीट के लिए जो फाई की वैल्यू है वो माइनस वन फोर्टी होती है। चलिए ड्रॉ करते हैं, minus one forty is what this, minus one forty तो कहाँ, ये माइनस वन ट्वेंटी है, यहाँ पर माइनस वन थर्टी, यहाँ पर माइनस वन फोर्टी, तो कुछ यहाँ आ जाएगा। अब बात करते हैं कि इसका जो साई है वो है plus one thirty five, plus one thirty five तो कहाँ आएगा, ये वन ट्वेंटी है, वन थर्टी और वन थर्टी फाइव समथिंग यहाँ आ जाएगा, तो ये यहाँ है, यानी कि यहाँ, ठीक है, यहाँ आएगा। एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, इसमें ये है anti parallel beta sheet, anti parallel beta sheet यानी कि यहाँ आता है। हमने भी क्या यहाँ पर किया है, बिल्कुल हमने भी यहाँ पर ही किया है। तो ये है एंटी पैरेलल बीटा शीट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं पैरेलल की। तो पैरेलल के लिए भी सेम केस है, इसमें ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है, तो उस वाले क्वाड्रेंट में ही आएगा, लेकिन कहाँ आएगा, minus one twenty plus one one five, यानी कि Minus one twenty, minus one twenty यहाँ, माइनस वन ट्वेंटी यानी कि यहाँ, और इसका ये है one one five, one one five, तो वन वन फाइव कहाँ आएगा, यहाँ आएगा, है ना, तो ये यहाँ आ जाएगा। ठीक है, चलिए क्रॉस चेक करते हैं। पैरेलल बीटा शीट बिल्कुल यहाँ पर ही है और हमारा भी यहाँ पर आया है, हमने बिल्कुल अच्छा प्लॉट किया है, यानी कि parallel beta sheet, parallel beta sheet. समझ आया? बात करते हैं नेक्स्ट कोलिजन ट्रिपल हेलिक्स का, जिसमें माइनस फिफ्टी है प्लस है, यानी कि सेम क्वाड्रेंट में आएगा, लेकिन कहाँ पर आएगा, माइनस फिफ्टी, माइनस फिफ्टी, तो माइनस फिफ्टी हो जाएगा, ये माइनस सिक्सटी है तो इससे थोड़ा पहले यहाँ पर, और इसमें जो साई है उसका वैल्यू है plus one fifty, plus one fifty, ये one twenty, one thirty, one forty, one fifty, यानी कि यहाँ और यहाँ, तो यहाँ पर आएगा कोलिजन ट्रिपल हेलिक्स। चलिए क्रॉस चेक करते हैं, बिल्कुल, तो देखिएगा कोलिजन ट्रिपल हेलिक्स यहाँ आएगा, हमने भी यहाँ पर ही लिखा है, तो ये है कोलिजन ट्रिपल हेलिक्स। ठीक है, तो ये यहाँ आएगा। इस तरीके से कोई भी वैल्यू अगर आपको दे दी जाए, फाई की देखिए, साई की देखिए, इनके साइन को देखिए और प्लॉट कर दीजिए। तो इस तरीके से हम प्लॉट करते हैं Ramachandran Plot के अंदर। ठीक है, समझ आया? अब हम बात करेंगे, ये हमने देख लिया है, हाँ, अब इसमें बात करते हैं कि Ramachandran Plot के अंदर अलाउड और डिसअलाउड रीजन क्या होते हैं। एक बार फिर से हम अपने प्लॉट पर चलते हैं। तो इस प्लॉट में आपने देखा है कि कुछ क्वाड्रेंट ऐसे हैं जो कि कंप्लीटली फिल हुए हैं, कुछ ऐसे हैं जो कि बिल्कुल खाली है। यानी कि देखो ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है और ये वाला जो पोर्शन है, इसमें क्या है, कंप्लीट फिल हुआ है। लेकिन ये वाला जो पोर्शन है ये ये बिल्कुल भी फिल नहीं हुआ है। तो इसमें ये जो है, जो फिल हुआ है उसको आप कहते हैं अलाउड रीजन, उसको आप कहते हैं अलाउड। और जिसमें फिल नहीं होता, कोई भी स्ट्रक्चर, कोई भी residue जिसमें नहीं आता, वो होता है डिसअलाउड। तो इसमें ये है डिसअलाउड रीजन, ये है डिसअलाउड रीजन, ये है अलाउड यहाँ तक इतना, और ये है डिसअलाउड। ठीक है, बात समझ आई? वो है हमारा ये, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला, ये अलाउड है, और ये वाला जो पोर्शन है ये डिसअलाउड है, क्योंकि इसमें कोई भी स्ट्रक्चर नहीं आती है। तो अलाउड रीजन में क्या है, residue and protein structure, protein structure dihedral angle, dihedral angle कम, और इसमें नो एनी protein structure या फिर कोई residue इसके अंदर नहीं आता है। और अगर अलाउड के अंदर भी बात किया जाए कि कौन सा residue सबसे ज़्यादा दिखेगा, तो इसमें होता है ग्लाइसिन। ग्लाइसिन एक ऐसा अमाइनो एसिड है जो कि सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल, इसकी स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होती है और वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है अलाउड रीजन के अंदर। और अलाउड रीजन में जो सबसे कम देखने को मिलता है वो होता है प्रोलिन, वो होता है प्रोलिन, क्योंकि इसकी स्ट्रक्चर जो है काफ़ी रिजिड होती है, इसको रोटेट नहीं होने देती है। तो सबसे जो कम रोटेशन है, मतलब पॉसिबल रोटेशन है, वो प्रोलिन का होता है। और ग्लाइसिन एक ऐसा अमाइनो एसिड है जो बहुत सारे रोटेशन को फॉलो करता है। तो अलाउड के अंदर भी जो सबसे ज़्यादा है वो ग्लाइसिन है, सबसे कम है प्रोलिन है, और डिसअलाउड में कोई नहीं आता, डिसअलाउड में कोई नहीं आता, अलाउड में आते हैं बट ग्लाइसिन सबसे ज़्यादा, प्रोलिन फिर उस, मतलब सबसे कम। ठीक है, इतनी बात समझ आई। तो हम, हाँ, अब ये लास्ट टॉपिक रहता है, that is Ramachandran plot for D amino acid. सबसे पहले बात कर लेते हैं कि डी अमाइनो एसिड क्या होता है। तो देखिए, डी अमाइनो एसिड का मतलब है कि अगर NH2 ग्रुप, जो, अ, अमाइनो एसिड का NH2 ग्रुप है, अगर वो राइट साइड में आ जाए तो वो amino acid D amino acid हो जाता है। कैसे? बीच में कार्बन, ऊपर हाइड्रोजन, नीचे आर ग्रुप, इसमें इधर आएगा सी ओ ओ एच और इधर आता है NH2। तो ये डी अमाइनो एसिड है। ये क्यों है डी अमाइनो एसिड? क्योंकि इसमें जो NH2 है वो राइट में आया है। अगर NH2 लेफ्ट में आ जाए तो उसको हम एल अमाइनो एसिड कहते हैं। और हमने जो प्लॉट अभी पढ़ा है, ये जो प्लॉट हमने पढ़ा है ये वाला या फिर ये, ये एल अमाइनो एसिड के लिए है, यानी कि किसी प्रोटीन में अगर एल अमाइनो एसिड है या फिर कोई अमाइनो एसिड ही एल है तो इसमें ऐसा स्ट्रक्चर आता है। अब अगर बात करें डी की, कि डी के लिए कैसा हो जाएगा, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, केवल और केवल इतना करना है कि जो स्ट्रक्चर यहाँ पर है उसको यहाँ ले आइए, जो यहाँ है वो यहाँ आ जाएगा, जो यहाँ है वो यहाँ आएगा, जो यहाँ है वो यहाँ आएगा। कैसे? यहाँ पर हमने लिखा था राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, अगर उसमें डी अमाइनो एसिड है तो वो इधर चला जाएगा, यानी कि राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स यहाँ आएगा डी के लिए और लेफ्ट हैंडेड इधर आ जाएगा।
ठीक है, इसमें एल वाले में यहाँ कुछ नहीं था, है ना, तो वो कुछ नहीं यहाँ आएगा, इसमें जो यहाँ था वो यहाँ आ जाएगा, यानी कि anti parallel beta sheet, parallel beta sheet और कोलेजन ट्रिपल हेलिक्स, ये तीनों अब यहाँ आएंगे ना कि यहाँ। तो ये हो जाता है डी अमाइनो एसिड के लिए, ठीक है, यानी कि डायगनली वो रिप्लेस हो जाते हैं, यानी कि डायगनली ऊपर चला जाएगा, ये नीचे, ये इधर, ये इधर, तो ये हो जाता है डी अमाइनो एसिड के लिए। अलग से कुछ भी नहीं करना है, केवल आपको डायगनली रिप्लेस कर देना है, डी अमाइनो एसिड की बात हो जाएगी। अब छोटी सी ट्रिक मेरी रहती थी जो मैं आपको बताना चाहती हूँ फॉर दिस। देखो इसमें एक ट्रिक है, that is R N L P. ये तरीका है याद करने का, कैसे, यानी कि जो राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स है, राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स है वो आता है नेगेटिव साइड, और जो लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स है वो आता है पॉजिटिव के side for the L amino acid, ठीक है ना, आर एन एल पी, यानी कि आर से मतलब राइट हैंडेड और एन से मतलब नेगेटिव में है, ठीक है, एल से मतलब लेफ्ट हैंडेड और पी से मतलब वो पॉजिटिव वाले क्वाड्रेंट में है। इस तरीके से आप आर एन एल पी की हेल्प से इन दोनों की पोजीशन को याद कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा है अबाउट Ramachandran Plot, ठीक है, कंप्लीट हमने पढ़ लिया है। आई थिंक थोड़ा जो वीडियो है लंबा हो गया होगा, लेकिन डिटेल में अगर आप इसको पढ़ते हैं, इस तरीके से करते हैं, तो आपको ये बहुत आसान लगेगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको ये वीडियो, ये जानकारी और ये कंटेंट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। Thank you.